तो hi and welcome to this another episode with me Arshi और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one and only Faculty of Commerce under BHU के बारे में, जो CUET के बेसिस पे इस साल admission ले रहा है। And there is student called Himanshu जो मेरी हर वीडियो में कमेंट कर रहा है कुछ कॉलेजेस के लिए। डीएवीवी पे मैंने बना दिया है और बचा है Faculty of Commerce under BHU। तो क्या करूं, हाय कुछ कुछ होता है, राइट? I know तुमको कुछ ना कुछ तो हो ही रहा होगा। BHU की आलीशान बिल्डिंग को देखकर आता है यही ख्याल, राइट? मतलब BHU की जो बिल्डिंग है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको देख के हर बच्चे के दिल में कुछ कुछ होता है। And that is the reason you know बहुत सारे कोर्सेज के लिए स्टूडेंट्स चाहते हैं कि मुझे BHU में admission मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं पहले तो ये मतलब आलीशान बिल्डिंग से, ये इंफ्रास्ट्रक्चर है, आप देखिए this is library, you know बहुत ही आलीशान, बहुत ही यूनिक एंटीक स्टाइल लाइब्रेरी है, ये स्पॉट्स है एंड ये इतना बड़ा सा कैंपस है। तो you know इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताएंगे। Banaras Hindu University, right, highlights 1916 की है, फाउंडर है मदन मोहन मालवीय। वाराणसी जो कि you know देवों की नगरी में कहीं ना कहीं लोकेटेड है। कैंपस एरिया 1370 एकड़ में यूनिवर्सिटी स्प्रेड है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी की कैटेगरी में है, नाक का ए ग्रेड एक्रेडिटेशन है। और अगर हम यूनिवर्सिटी की रैंकिंग की बात करें तो एनआईआरएफ रैंकिंग 2022 में ये फिफ्थ यूनिवर्सिटी कैटेगरी रैंकिंग है। ऑफिशियल वेबसाइट bhu.ac.in and ये एक डॉक्यूमेंट्री बनी थी, इसका लिंक यहाँ पे नहीं है, पर you know BHU है, तो बहुत सारे बच्चों का ड्रीम्स होता है, स्पेशली क्योंकि फीस बहुत कम होती है। सेकेंडली भाई हमने शुरू की फर्स्ट स्लाइड में ही क्या लगाया, इमारत को देख के दिल में कुछ कुछ होता है, राइट? एंड थर्ड चीज़ की प्लेसमेंट्स भी अच्छे हैं, ब्रांड वैल्यू भी अच्छी है। तो पांच इंस्टीट्यूट हैं, राइट, जिसमें से अगर हम बात करें आईटी है एक, फैकल्टी 16, डिपार्टमेंट 134, राइट, College है एक एंड इनडिसिप्लिनरी स्कूल्स जो हैं वो दो हैं। अफिलिएटेड कॉलेजेस में आर्या महिला डिग्री College, वसंत कन्या Mahavidyalaya, Vasant college for women, DAVV degree college, Rajiv Gandhi south campus, affiliated school central Hindu boys school, central Hindu girls school, Ranveer Sanskrit Vidyalaya, ये सारे अफिलिएटेड कॉलेजेस हैं। कनेक्टिविटी की बात करें कितना दूर कितना पास है, तो अगर आप बाबतपुर एयरपोर्ट से बात करें तो उससे you know अगर हम बात करें 22 किलोमीटर्स है वाराणसी से, मतलब टोटल 35 किलोमीटर्स है BHU से। अगर हम रेलवे ट्रेन से बात करें, मेट्रो से बात करें तो मेजर सिटीज जो है वो सारे ही मतलब आपको ऑप्शन जो है मिल जाते हैं वाराणसी जंक्शन में। You can search for train from your city Varanasi by where is the train app easily, right. Roadways से भी कनेक्टेड है, राइट, मेजर एनएच से कनेक्टेड है। Then private and public transport including cabs, buses, autos जो है वो अवेलेबल है। बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, हजारों बच्चे पढ़ते हैं, हजारों कोर्सेज कराती है and that is the reason you know ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी पूरी दुनिया के you know students, दुनिया नहीं ये ज़्यादा हो गया, मतलब थोड़ा सा you know ज़्यादा हो गया, पूरे इंडिया के स्टूडेंट्स आपको इस यूनिवर्सिटी में मिल जाते हैं। admission प्रोसेस, राइट, कोर्सेज में under grad, post grad, apply for CUET, apply and appear for CUET and then counselling process होती है जिसके बेसिस पे आपको admission मिलता है। सिंपल सी चीज़ होती है।
कि सभी स्टेट की सेंट्रलाइज यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग है जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना है, चॉइस फिलिंग करनी है, देन आपकी परसेंटाइल के बेसिस पे आपको College अलॉट होंगे। तो आपको cuet एग्जाम देना है, बच्चे दे चुके हैं। Register for counselling that is B H U online dot in using CUET application number, right, CUET roll number as password after CUET result. Counselling fees जो है दो सौ रुपये है फॉर जनरल कैटेगरी, फीस भी बहुत कम है। OBC and ST, sorry OBC ST SC सौ रुपये, राइट, सॉरी दो सौ रुपये general OBC and EWS category and सौ रुपये for ST SC and PWD candidate, right. Necessary details में tenth, twelfth, right, marksheet, caste, category certificate, graduation, ये सब लगेंगे, आपको पूरे फिल करने हैं। देन आपको there is separate preference form for BHU affiliated colleges also. उसके अलावा अगर हम बात करें तो BHU seat allotment result declare करेगा कि मतलब तुम्हें कौन सा College मिला है based on your preferred choice filling. दोनों चॉइस फिलिंग bhu के कॉलेजेस और अफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए। And you know one can also take admission by paid seat. मतलब पेड सीट में क्या होता है, इनकी एक होती है जो फीस यू नो यूनिवर्सिटी की है और एक जिसमें फीस थोड़ी सी ज्यादा होती है। लेट्स एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रही हूँ कि लेट्स से अगर हम काउंसलिंग से जाते हैं तो एक नॉर्मल सीट की फीस पचास हजार रुपए है एग्जाम्पल के तौर पे साल की, तो पेड सीट हो सकता है आपको वन लाख रुपीज में मिले या one lakh ten thousand per year की फीस में मिले, तो आप उसको भी मिल सकते हैं paying extra fees to get admission for that particular seat. बाकी कॉलेजेस में तो क्या होता है, ये तो यू नो पीछे की बात होती है जहाँ पे दिखाई नहीं जाती पेड सीट। यहाँ पे you know everything is sorted clearly कि अगर आपके पास है, आप स्पेंड ज़्यादा कर सकते हैं तो आप उस सीट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। नोटेबल एलुमनाई की बात करें, includes famous author, politicians, bureaucrats, CEO, sports players, actors. आपको बहुत सारे नोटेबल एलुमनाई मिलेंगे when it comes to this university. Ram Manohar Lohia, Robert M Pirsig, Manoj Sinha, Sienna Rao, Ramchandra Shukla, Manu Bhandari, Raimon Panikkar, ऐसे बहुत सारे नोटेबल एलुमनाइज है when it comes to this specific college, right? And that is the reason इतना पुराना College है और उसी तरह की इसकी ब्रांड वैल्यू। अब हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, जिसके लिए तुमने मुझे हिमांशु कमेंट कर करके यू नो बोला है कि मैम वीडियो बनाओ। एंड लास्ट टाइम मैंने बनाया था F M S B H U पे, पर F M S B H U C U E T नहीं ले रहा है, Faculty of Commerce जो है वो ले रहा है cuet, बट ये B.COM कराता है ऑनर्स में, एम कॉम कराता है पीएचडी। तो हम यहाँ पे एम कॉम मास्टर्स की बात कर रहे हैं, राइट। अब हम बात करें तो masters of financial management minus of masters of financial management risk and insurance management में कराता है और मास्टर्स कराता है फॉरेन ट्रेड के अंदर faculty of commerce, right. Then fees structure की बात करें तो यार पैंतीस सौ सत्रह रुपए, मतलब ये तो एक तरह से ना के बराबर फीस है यार, इतनी तो यू नो तुम्हें तुम्हारी <laughs> गर्लफ्रेंड को डेट करने में मंथली एक्सपेंसेस हो जाते हैं। तो ये फीस स्ट्रक्चर है, पीएचडी का थर्टी नाइन हंड्रेड है, B.COM का ट्वेंटी फोर जीरो थ्री का फीस स्ट्रक्चर है। ये ईयरली फीस स्ट्रक्चर है, इसमें हॉस्टल फीस एंड बाकी चीजें इंक्लूडेड नहीं है।
मेल यूजी में हम पीजी देखते हैं 438 मेल है, थ्री टू नाइन्टी थ्री फीमेल है। पीएचडी में अगर हम बात करें 4 मेल 6 फीमेल, यूजी में 942 मेल्स एंड 449 फीमेल्स, मतलब 50-50% का रेशो है। अगर हम बात करें मेल एंड फीमेल की, मेल ज़्यादा है एंड 25% के रेशो में कहीं ना कहीं फीमेल, उसके 50% फीमेल्स है। अब हम कोर्स वाइज सीट मैट्रिक्स की बात करते हैं तो हम किसकी बात करें, हम पहले तो एमकॉम की बात करें, 200, 146 जो है, टू हंड्रेड मेल है, राइट, एंड 146 फीमेल है, 346 टोटल सीट मैट्रिक्स है। देन हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करें, दैट इज एमएफएम, जिसकी हम बात कर रहे हैं, masters of financial management, then foreign trade, right, financial management, R and I, इसमें 59 सीट्स है मेल, देन फीमेल 53, 112 सीट्स है। Then MFT that is masters of foreign trade 44 seats है, ये MBA नहीं कराता, ये मास्टर्स कराता है। देन 27 सीट्स फीमेल की है, ऐसी 71 सीट्स हैं, you can have a look. UG में भी कई सारे कोर्सेज हैं, बट आप चाहो तो एक बार देख लेते हैं, बता देते हूँ इसको भी। B.COM में अगर हम बात करें 548, 360, टोटल 908 सीटें हैं। B.COM पेड, जो जिसकी पेड सीट है 201, 36 एंड 237। B.COM एफएम राइट 112, फीमेल 19 एंड ऐसे 131 सीटें हैं और ये पीएचडी की सीट्स हैं अगर हम सीट्स की बात करें। इंटर्नशिप अवेलेबल है फाइनल ईयर में, students can work in research work, project with professors also. तो ये दो ऑप्शंस है when it comes to the you know internship opportunities. Now talking about you know जो मेन मोटिव है यार, कितना पैसा मिलेगा, भले मैंने कम लगाया है, ज़्यादा है, बट मुझे पैसे चाहिए, तो आरओआई तो डेफिनेटली मिल जाएगा क्योंकि फीस जो है वो एकदम ना के बराबर है। सबसे पहले total forty four thirty one students placed है out of three four five six, right, in UG program. Jobs जो थी वो finance, sales, HR, IT, consulting, marketing सभी थी। एवरेज पैकेज 7.4 का है, 14 का है। देखो आई एम नॉट सेइंग कि 100% placement है, बट आप ये मान के चल सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा नंबर मुझे जो है वो यूजी प्रोग्राम्स की हम बात कर रहे थे, तो अगर हम थोड़ा सा नंबर्स की बात करें तो थोड़े से फ्लक्चुएशन होते हैं, there is no such 100%, but आप ये मान के चल सकते हैं कि 60%, 65%, क्योंकि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, फैकल्टीज अच्छे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, फैसिलिटीज अच्छी हैं, पर placement में थोड़ा सा वेरिएशन रहता है। F M S B H U जो है उसका काफ़ी नाम, नाम है क्योंकि वहाँ पे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अच्छा है, बट Faculty of Commerce जो है उसका उतना नाम नहीं है कंपेयर टू FMS BHU अगर हम ओवरऑल इंडिया के बेसिस पे बात करें तो। उन्होंने यहाँ पे एवरेज पैकेज 7.4 का दिया क्योंकि यही एफ एम, यू नो जो F M S B H U उसका भी है, हाईएस्ट 14 का दिया है, बट आप ये मान के चल सकते हैं कि इन एनी केस 5 लाख का भी अगर एवरेज पैकेज है और जिस तरह की फीस का आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसके हिसाब से it's not at all a bad option, right. Companies आती हैं, आप इवन अपने लेवल पे भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज देख सकते हैं। तो अगर आप CUET के बेसिस पे कॉलेजेस देख रहे हैं तो मैंने आपको जब बनाया था कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी CUET के थ्रू admission ले रही हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, मैंने आपको बताया था 3 हैं। एक आप bhu देख सकते हैं, आप एक DAVV इंदौर की देख सकते हैं, एंड मैंने आपको कुछ और यूनिवर्सिटीज उसी में कहीं ना कहीं बताई थी।
तो आप, मुझे लगता है cuet के बेसिस पे इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, बिकॉज जो बाकी यूनिवर्सिटीज है उनसे तो ये काफ़ी बेहतर ऑप्शन है यार। मतलब it's not about being the top, it's about जो बाकी ऑप्शन है उनमें से कितना बेहतर है, और return on investment I think hundred percent से भी ज़्यादा है, बिकॉज फीस बहुत कम है। Placements are in core subjects, uh, ये तो placements opportunities are more in MBA, lesser chances of higher package in B.COM. ये स्टूडेंट्स के रिव्यू हैं, तो MBA में आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट नहीं है बट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट आप मान सकते हैं विद अ डिसेंट पैकेज, जहाँ पे आपको साढ़े तीन लाख, कुछ ढाई लाख के पैकेजेस भी हैं, कुछ पाँच के हैं, कुछ छः के हैं, ये अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी, राइट। एंड टिप्स मैं इंटर्नशिप एंड प्लेसमेंट्स के लिए देना चाहती हूँ, right. For internship take help from alumnis, right. बहुत नोटेबल एलुमनाइज, आप उनसे हेल्प कर सकते हो। Create your LinkedIn profile, reach out to them, talk to them, ask them कि you know I am seeking for this. Search for job profile that suits you, online recruiting site like Internshala, Hirect, Naukri, आप इन सब पे सर्च कर सकते हैं खुद से भी। मतलब ऐसा नहीं है कि हम आग बंद करके जाएं और भाई B H U, F M S, faculty of commerce मुझे placement दिला दो यार, ऐसा है। प्लेसमेंट्स College पे भी हमें जाना है बट पैरेलली हमें भी ट्राई करना है, बिकॉज ये हमारा फाइनल एक तरह से इन्वेस्टमेंट होता है। बहुत कम बच्चे पीएचडी के लिए जाते हैं। Learn skills from online website like Coursera, Internshala, Great Learning, paid free. मेरे हिसाब से इसमें मैं सजेशन दूंगी इंटर्नशिप करो, यू नो ये कोर्स से आप बहुत कम सीखोगे, पर अगर आप इंटर्नशिप करोगे, आप प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स पे काम करोगे, आप बहुत सीखोगे और आपके placement होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अपना सीवी जो है, right, doing lot of internship, societies, co curricular activities इसमें इन्वॉल्व रहो, राइट। एंड साथ ही साथ आप और भी कई सारी चीज़ों के लिए अभी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। फैकल्टी 46 हैं, राइट, काफ़ी सभी एक्सपीरियंस फैकल्टीज है, इसी के लिए जाना जाता है। कट ऑफ की बात करें तो 2021 general category 1151, right, sorry, cut off trends ranks की बात करें, B.COM ये अंडर ग्रेड्स के लिए हैं, राइट, जनरल कैटेगरी ये, ओबीसी यू नो ये, एससी ये एक से सात सौ सात के बीच, एंड एस टी वन से थ्री फिफ्टी टू, ये उनकी कैटेगरी रैंक के हिसाब से जो है वो cut off trend, right. Then M Com में ये कट ऑफ ट्रेंड्स है, जनरल कैटेगरी ये सीट्स हैं और ये ट्रेंड्स हैं। कट ऑफ ट्रेंड्स मार्क्स के हिसाब से हैं, ये रैंक नहीं है, ये मार्क्स है one thirty, one twenty, S C seventy, S T fifty, E W S one thirty, right. Twenty twenty में two twenty two, O B C two hundred, S C one sixty four, one fifteen and E W S one seventy one. Hostel and accommodation, right, दो सौ चालीस in doctor I N Guru hostel में है, राइट। गर्ल्स में no hostel for commerce department, international student sixty four girls, one twenty five जो है ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स है। उसके अलावा इजीली पीजी और रूम्स जो हैं वो अवेलेबल हो सकते हैं। बहुत कॉस्ट भी कॉस्ट फ्रेंडली है बिकॉज वाराणसी जैसी सिटी है, इंफ्रास्ट्रक्चर में canteen, air strip and helipad, B H U club, railway reservation counter, IGNOU, Shopping complex, Malviya Shivani, you know you know Shishu Vihar, right, banks and post office, ये सारी चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फैसिलिटीज में अवेलेबल है। देन placement सर्विस है, university employment and guidance bureau है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज है, इंटरनेट एंड कंप्यूटेशन फैसिलिटी है, earn while you learn, right, ये वाली स्कीम है, आनंदन स्कीम है एंड हॉबी सेंटर है, ये सारी फैसिलिटीज आपको मिल जाएंगी। यूनिवर्सिटी माउंटेनिंग सेंटर है, नेशनल सर्विस स्कीम है एंड नेशनल कैडेट कॉर्प्स है। स्पोर्ट्स में राइट ट्वेंटी फोर गेम्स हैं जिसमें archery man, right, athletics man and women, badminton दोनों के लिए, बास्केटबॉल दोनों के लिए, boxing man, chess man women, right, cricket दोनों के लिए, साइकिलिंग दोनों के लिए, फुटबॉल दोनों के लिए, रेसलिंग भी जो है वो मेन के लिए एंड फुटबॉल भी जो है वो सिर्फ मेंस के लिए अवेलेबल है। देन जिम्नास्टिक है, you know, then handball है, हॉकी है, कबड्डी है, खो खो है, पावर लिफ्टिंग है, वेट लिफ्टिंग है, ये सारी भी एक्स्ट्रा करिकुलर के लिए भी आपके पास ऑप्शन है। कई सारी एक्स्ट्रा करिकुलर है, जिम्नाशियम हॉल्स, पूल, स्टेडियम्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। काफ़ी लंबी है बट मैं डिटेल्ड में आपको बताना चाह रही थी ताकि आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन नहीं रहे और आप ये नहीं कहो कि मैम आपने वीडियो लेट बनाया पर इन्फॉर्मेशन पूरी थी। देन फेस्ट है, फाउंडेशन डे होता है, स्पंदन इंटर यूनिवर्सिटी फेस्टिवल है एंड कॉम्पिटिशन है, देन मालवीय जयंती होती है, नॉर्थ ईस्टर्न फेस्टिवल होता है, शहनाई होली होती है, जन्माष्टमी, दिवाली महोत्सव, ये सारी चीज़ें होती हैं। And reviews by student, good to see for B, B Com, right. Then उसके अलावा largest residential university in with lots of diversity, no academic pressure by professors, faculty good है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, बट uh, थोड़ा सा गवर्नमेंट है तो प्रैक्टिकल में एक्सपोजर कम है, स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं एंड ई रिसोर्सेज भी जो हैं अवेलेबल है लाइब्रेरी के through for the students. Conclusion, right, काफ़ी ओल्ड यूनिवर्सिटी है बट अगर आप सोच रहे हो नहीं हंड्रेड परसेंट placement एंड बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल, तो फिर हो सकता है आप कुछ और ऑप्शंस को देख सकते हैं। विद एक्सेलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, फैकल्टीज अच्छे हैं, फैसिलिटीज अच्छे हैं, ग्लोरियस हिस्ट्री है, काफ़ी you know strong alumni base है College का, लो पैकेजेस एंड placement है। ये एक चीज़ है क्योंकि देखो होता क्या है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के साथ कि तुमसे वो दस लाख रुपए फीस ले रहे हैं और दस लाख के हिसाब से वो इवन ट्रेनिंग एंड placement में इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं। College सरकारी होता है, फीस बहुत कम होती है यार इसमें, you know ऐसा नहीं है they don't reach out, but वो एकदम एग्रेसिव वे में नहीं होता है, बिकॉज प्राइवेट कॉलेजेस में क्या होता है कि भाई placement नहीं देंगे तो नेक्स्ट ईयर बच्चे कैसे लेके आएंगे। इनके साथ ऐसा नहीं है क्योंकि इनके पास बच्चे खुद ही खुद आ जाते हैं नाम से, यू नो इंफ्रास्ट्रक्चर देख के, जैसे दिल में कुछ कुछ होता है जो फर्स्ट स्लाइड में ही मैंने लिख रखा था। तो ये एक ड्रॉ पॉइंट है, ये स्टूडेंट का है कि लो पैकेजेस एंड placement है, lesser internship and placement opportunities है सारे ही सब्जेक्ट में uniformly, right. With central universities and DU से कंपटीशन होता है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से, यू नो जो कि काफ़ी नोन यूनिवर्सिटीज़ हैं। एंड अगर आप एक्सीलेंट थिंग्स यू नो सीखना चाहते हो, ये माइंड में रखिए कि placement records and keep yourself prepared for that, तो फिर उस केस में आप इस यूनिवर्सिटी को जो है वो देख सकते हैं। ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहें मेरे साथ विद पिकाचू, राइट। तो ये तो नेक्स्ट टॉपिक आ गया। So that's all about this episode. Like, share and subscribe.
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share.